4, 3, 2, 1 प्रतियोगीता के कंटेस्टन भी थे और इस प्रतियोगीता में 30 प्रतिबागियों को चुना गया जिन में एक नाम विशेश का भी है आपकी जानकारी के लिए बता दे की अपनी खुबसूरती का जलवा दिखाने के लिए ये प्रतियोगीता सिर्फ किन्नरों के लिए आयोजन किया जाता है और साल 2004 से बाद हर साल ये प्रतियोगितार की जाती है बतादी के विशेश के माता पिता भी उनके इस उपलब्दी से काफी खुश्रे और जब उन्हें मालूम चला था कि उनका बेटा किन्नर है तब उन्होंने काफी जेरियो और सांती से काम लिया था जब विशेश के पिता मैंगलेम को उनके बेटे के बारे में पुछा गया था तब उन्होंने कहा कि उनका बेटा एक बेटी से बढ़कर है हाला कि पहले वो उनके इस व्यक्तित्व के खिलाब थे लेकिन बाद में उन्होंने इसकी इस परस्नालिटी को एक्सेप्ट कर लिया इसी तरह जब विशेज की मा खोम दोंबीक ने अपने बेटे के बारे में पुछा गया था तबी उन्होंने बताया कि शुरूआत में विशेज जब औरतों के कपडों की तरफ काफी इंटरस्ट लिया करते थे तब उन्हें बहुत कुछ सा आता था लेकिन बाद में उन्हों ने भी विशेज को स्विकार कर लिया